Hey everyone, welcome back to the accountancy class. क्या हाल चाल, सब एकदम बढ़िया, राइट? सो देखो, लास्ट क्लास में एडजस्टमेंट ऑफ Goodwill स्टार्ट किया था, ठीक है। बहुत सारे एग्जाम्पल्स उसके देख लिए थे, पूरा कॉन्सेप्ट हमने समझ लिया था। Goodwill प्राइवेटली तो क्या होगा, रिटेन्ड इन द बिजनेस तो क्या होगा, विड्रॉ कर लिया तो क्या होगा। आज क्या करेंगे, उसके आगे कंटिन्यू करेंगे, देखते हैं कितने केसेस आज हो पाते हैं। बहुत मज़ा आएगा आपको, सारे एग्जाम्पल्स बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो देर किस बात की, फटाफट से आज की क्लास शुरू करते हैं। ओके, तो देखो, सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो हमने लास्ट क्लास में किया था ना, उसकी रिवीजन करने के लिए, उसको रिकॉल करने के लिए एक ऐसा एग्जाम्पल करते हैं जिसमें वो तीनों केसेस कवर हो जाएं, तो बहुत बढ़िया हो जाएगा। देखो फटाफट से, A and B their partners sharing profit and losses as two is to one. On first April two thousand eighteen they admit C as a partner for one fourth share, okay, who pays four lakh fifty thousand as goodwill privately. क्या बोला गया कि भाई उसने फोर फिफ्टी Goodwill क्या दिया प्राइवेटली। अब आपको पता है प्राइवेटली का मतलब चुप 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 के, राइट, इसका मतलब कोई एंट्री नहीं होगी, राइट। ऑन फर्स्ट अप्रैल 2019, मतलब next year, they take D as a partner for three fifth share who brings four lakh as goodwill, right, out of which half is withdrawn by the existing partners. अब क्या बोला है कि भाई फोर लाख में से हाफ तो उन्होंने विड्रॉ ही कर ली, कोई दिक्कत नहीं है। Now on first April 2020 E is admitted as a partner for 1/6 share who brings 5 lakh as goodwill which is retained in the business. Privately भी हो गया, विड्रॉन भी हो गया, रिटेन्ड भी हो गया। कितना सा एग्जाम्पल है। तो देखो, सबसे पहले अगर हम बात करें, सबसे पहले किसकी, फर्स्ट अप्रैल 2018 की। फर्स्ट अप्रैल 2018 की। तो मज़े की बात क्या है, क्योंकि Goodwill प्राइवेटली पे करी गई है तो हम क्या लिखेंगे, नो एंट्री। यहाँ पे आपको कोई भी एंट्री करने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको क्या करना है, आपको देखना यह है कि उस टाइम पे न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या है। Two is to one old था, वन अपॉन फोर सी का शेयर है और कुछ भी मेंशन नहीं है, कुछ भी मेंशन नहीं है। तो आप क्या निकालोगे, new P S R, new profit sharing ratio. जब आप न्यू पी एस आर निकालोगे तो वो कितनी आएगी, two is to one is to one. ये कैसे आई है, ये आपका होमवर्क है। क्यों है आपका होमवर्क, क्योंकि न्यू पी एस आर की बहुत प्रैक्टिस कर ली है भाई, ये सुनो कर लोगे, मुझे पता है आप इतना कर लोगे, अगर आपने वीडियोस देखी है तो आप हंड्रेड परसेंट कर लोगे। इसके बाद आते हैं फर्स्ट अप्रैल 2019 पे। फर्स्ट अप्रैल 2019, अच्छा चलो देखते हैं ज़रा ध्यान से। 19 में क्या हुआ, D has a partner for three fifth share. अब डी आया है, कितने शेयर के लिए आया है, three upon five share, right, who brings four lakh as goodwill, चार लाख रुपए Goodwill लेकर आया, out of which half is withdrawn by the existing partners. मुझे एक बात सोच समझ के बताना, ठीक है, कि भाई जब वो फोर लाख रुपए Goodwill लाया तो फोर लाख हम किस में बांटेंगे, सेक्रीफाइसिंग में। जरा देखता हूँ कि आपने लास्ट क्लास कितने अच्छे से देखी है। थ्री फिफ्थ शेयर के लिए लाया, मुझे बताओ कि यहाँ पे जो पार्टनर्स हैं कौन कौन है, ए बी और सी। यहाँ पे ओल्ड पार्टनर्स कौन है, ए बी और सी, क्योंकि सी का एडमिशन हो गया था लास्ट ईयर, ठीक है। इनकी ओल्ड रेशियो क्या है, two is to one is to one.
मुझे बिना सॉल्व किए क्या आप बता सकते हो कि डी के एडमिशन के टाइम पे सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या है? हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बता सकते हो क्या? लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, जब कुछ भी मेंशन नहीं होता, सिर्फ ओल्ड रेशियो दे रखी है और नए पार्टनर का शेयर दे रखा होता है, तो जो आपकी ओल्ड रेशियो होती है दोस्तों वही आपकी सेक्रीफाइसिंग रेशियो भी बन जाती है। यस और नो, याद आ गया? क्या बन जाती है? सेक्रीफाइसिंग रेशियो, राइट। लेकिन यहाँ पे हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हमें न्यू रेशियो निकालनी होगी। क्यों निकालनी होगी? क्योंकि नेक्स्ट ईयर किसी का एडमिशन हो रहा है, तो नेक्स्ट ईयर हमें क्या चाहिए? रेशियो तो चाहिए, तो हमें न्यू रेशियो यहाँ पे निकालनी होगी। तो जब मैं न्यू रेशियो की बात करूँगा तो कैसे निकालेंगे? सिर्फ न्यू पार्टनर का शेयर दिया हुआ है, तो कौन सा केस? रिमेनिंग शेयर। हमें क्या निकालना पड़ेगा कि रिमेनिंग शेयर कितना है। अगर वो थ्री अपॉन फाइव शेयर के लिए आया है तो ए बी सी तीनों के लिए रिमेनिंग शेयर कितना बचा? One minus three upon five. इसको सॉल्व करोगे कितना आएगा? टू अपॉन फाइव। अब ये टू अपॉन फाइव किस में किस में? ए बी और सी में। ए बी और सी में, और कौन सी रेशियो में? उनकी ओल्ड रेशियो में, two is to one is to one, correct. ये तो पुरानी चीज़ें हैं, कुछ नया नहीं है इसमें। तो ए का न्यू शेयर कितना आएगा? ए इज शेयर, देखो ए के लिए बचा कितना है? टू अपॉन फाइव, और टू अपॉन फाइव का ए को कितना मिलेगा? टू फोर्थ पार्ट, क्योंकि रेशियो क्या है? Two is to one is to one ना, तो ए को टू फोर्थ पार्ट मिलेगा। Four upon twenty is the A का शेयर, राइट। बी का शेयर भी निकाल लेते हैं दोस्तों, बी इज शेयर, अच्छा ठीक है, तो two fifth is the remaining share और इसका वन फोर्थ पार्ट, तो ये कितना हो गया? टू अपॉन ट्वेंटी। बी का share is two upon twenty. C का शेयर, सी इज शेयर, तो सी के लिए कितना बचा था? टू फिफ्थ, और इसका कितना आ गया? वन फोर्थ शेयर, तो कितना आ गया ये? टू अपॉन ट्वेंटी, करेक्ट है। और जो हमारे नए पार्टनर भाई साहब आए हैं डी, कितने शेयर के लिए? थ्री अपॉन फाइव, इसका डिनोमिनेटर भी सेम कर लिए, ठीक है, फोर से मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा? Twelve upon twenty. So the new ratio is four is to two is to two is to twelve. इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करना चाहे तो कर सकते हैं, two is to one is to one is to six. हो गया या नहीं हो गया? ठीक है, अब मेन काम पे आ जाओ, जर्नल एंट्री। किस पे? ये सब तो आपने वर्किंग नोट में किया है, ठीक है, ये आंसर का पार्ट नहीं है। जर्नल एंट्री ध्यान से सुनो मेरी बात। सबसे पहले वो गुडविल लेकर आया, हाँ या ना, गुडविल लेकर आया, उसकी एंट्री करेंगे। ओके सो देखो डी कितना गुडविल लेकर आ रहा है? फोर लाख का, तो फोर लाख की एंट्री करो ना, बिंदास करो, क्या दिक्कत है। एंट्री क्या होगी? एंट्री होगी आपकी bank account debit, partnership firm के पास तो पैसा ही पैसा, bank account debit, four lakh rupees वो लेकर आया, किस चीज़ के? प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट, याद है ना, premium for goodwill account. Short form use करना मुझे अलाउड है, आपको नहीं है। फोर लाख रुपीज़। अब ये फोर लाख किस में बटेंगे? जो सेक्रीफाइस कर रहा है। सेक्रीफाइस कौन कर रहा है? ए बी सी। कितना कर रहे हैं? Two is to one is to one. Yes no? अगर आप इसको देखना चाहो कि two is to one is to one आ रहा है, तो आपके पास न्यू शेयर है, सबका न्यू शेयर है, आपके पास न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है ना? हाँ बिल्कुल है। ओल्ड है ना? हाँ करके देख लो, वही आएगा भाई, वही आएगा, टेंशन मत लो। तो हम क्या करेंगे? प्रीमियम फॉर गुडविल को बांटेंगे, प्रीमियम फॉर Goodwill account debit कितने से? 4 लाख रुपीस से। किसको किसको? ए बी सी। बांटो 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 जल्दी बांटो। A's capital account correct, B's capital account correct correct correct, और हमारा सी इज कैपिटल अकाउंट क्या आ गया? सी इज कैपिटल अकाउंट। चलो जी ये भी ठीक है। अब देखो किस क्या रेशियो में बांटना है आपको, आपकी रेशियो है sacrificing is two is to one is to one, तो ये तो बहुत ही आसान हो गया, सिंपली सिंपली बढ़ जाएगा ये तो 2 लाख 1 लाख। बस ऐसे ही आपके एग्जाम में अगर आ जाए, कैलकुलेशन करने की ज़रूरत ही ना पड़े तो कितना मज़ा आ जाएगा, नहीं? Two is to one is to one में आपने बांट दिया। लेकिन, लेकिन देखो अगर सिर्फ यही दो एंट्री होती तो कौन सा केस होता? रिटेन्ड इन द बिजनेस। लेकिन रिटेन नहीं है दोस्त, यहाँ क्या लिखा है? Out of which half is withdrawn by the existing partners. आधा अमाउंट तो विड्रॉ कर दिया, तो इसका मतलब एक एंट्री और होगी। और जब पार्टनर्स अपने कैपिटल अकाउंट से पैसे निकाल लेंगे तो निकाल लेंगे तो निकाल लेंगे, डेबिट करो, A's capital account debit, capital का बैलेंस कम हो गया ना, पैसे निकाल लिए, डेबिट कितने से? 1 लाख, हाफ बोला है, हाफ, पूरा विड्रॉ नहीं किया, उनको हाफ की ज़रूरत थी, उन्होंने हाफ विड्रॉ किया। A's capital account debit, B's capital account debit 50,000, C's capital account debit, C's capital account debit 50,000 to bank, to bank कितना आ गया? 2 लाख रुपीज़। बस पार्टनरशिप फर्म के बैंक अकाउंट से पैसे चले गए 2 लाख रुपीज़, उसके है भी तो नहीं, ठीक है, किसके हैं? पार्टनर्स के हैं, राइट। बात समझ में आ गई। तो ये हमारा हो गया थर्ड केस, जो कि बहुत बढ़िया केस था। इसके बाद देखो क्या हुआ, नेक्स्ट ईयर और कुछ हुआ। फर्स्ट अप्रैल 2020 में ई का एडमिशन हुआ as a partner for 1/6 share, जो 5 लाख रुपीज़ की गुडविल आया, which is retained in the business, right. बात समझ रहे हो। अब ये मैं आपको दे रहा हूँ होमवर्क, क्यों दे रहा हूँ होमवर्क मैं बताता हूँ, ठीक है, सब कुछ यहीं कराऊंगा तो खुद क्या करोगे भाई तुम। सुनो, आपके पास ओल्ड पीएसआर है ई के एडमिशन के टाइम पे। अब जब ई का एडमिशन हो रहा है तो उस टाइम पे ओल्ड पीएसआर क्या होगी? Two is to one is to one is to six होगी या नहीं होगी? बिल्कुल होगी, राइट। तो ये ओल्ड पीएसआर है, बिल्कुल सही बात है, ये आपकी ओल्ड पीएसआर है two is to one is to one is to six. अच्छा ठीक है, और आपको दिया हुआ है कि ई का एडमिशन हुआ 1/6 के लिए। जरा मुझे सोच के बताओ, ई के एडमिशन के टाइम पे सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या होगी? बोलो बोलो बोलो। हाँ जी बिल्कुल सही बोल रहे हो। कितनी आएगी? Old PSR, old PSR ही सेक्रीफाइसिंग रेशियो होगी, क्योंकि सिर्फ नए पार्टनर का शेयर दे रखा है। सेक्रीफाइसिंग रेशियो आपको पता है 5 लाख रुपीज़ वो लेकर आ रहा है, रिटेन्ड है। रिटेन का मतलब क्या है? सिर्फ पहले दो एंट्री कि भाई उन्होंने विड्रॉ नहीं किया, विड्रॉ नहीं किया मतलब रिटेन। बात समझ में आ गई? कर लोगे खुद से। फटाफट से आते हैं नेक्स्ट केस पे, जो आज हमें नया केस करना है। देखो फटाफट से। ओके, सो नेक्स्ट केस जो आज हम करने वाले हैं that is goodwill brought in kind. Kind का क्या मतलब है? काइंड का मतलब क्या है? जनरस। <laughs> नहीं, काइंड का मतलब क्या है? काइंड का मतलब Accounts में क्या होता है? काइंड का मतलब होता है अदर देन कैश।
क्या होता है? अदर देन कैश, आपने पढ़ रखा है, राइट। काइंड का मतलब क्या हो गया? अदर देन कैश। तो मतलब गुडविल तो वो लेकर आया, नया पार्टनर गुडविल लेकर आया, लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे। उसने कहा मेरे घर में सोफ़ा पड़ा हुआ है ले लो, फर्नीचर पड़ा हुआ है ले लो, चेयर ले, ले लो, सब ले लो, कैश नहीं है मेरे पास। ठीक है, एग्जाम्पल लेते हैं, चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं, मज़ेदार एग्जाम्पल। ठीक है, मान लेते हैं ये हमारे दो पार्टनर्स हैं। ये कौन है? हमारा एक पार्टनर है पिंकू, सर ये तो पुराना पार्टनर, हाँ हाँ वही पिंकू। एक हमारी पार्टनर है मीमी, पिंकू और मीमी पार्टनर है, ठीक है। इनकी रेशियो क्या है? Three is to two, three is to two. हाँ जी, नया पार्टनर कौन आएगा? कौन आएगा? नया पार्टनर आएगा Ramu. Ramu is the new partner. अच्छा ठीक है, कितने शेयर के लिए आया? वन सिक्स शेयर के लिए आया। जब एडमिशन हुआ उस टाइम पे आपने क्या निकाली होगी? गुडविल, कि भाई फर्म की गुडविल कितनी है? फर्म की गुडविल है लेट्स से कितनी? Two lakh forty thousand, two lakh forty thousand, बिल्कुल सही। अब मुझे बताओ, मुझे बताओ रामू कितनी गुडविल लाना चाहिए था? फोर्टी थाउजेंड की, वन सिक्स का टू फोर्टी, फोर्टी थाउजेंड। अब रामू को एक तो गुडविल भी लेकर आनी है, एक तो गुडविल भी लेकर आनी है, एक कैपिटल भी लेकर आना है। अच्छा ठीक है, गुडविल भी लेकर आनी है और कैपिटल भी लेकर आना है, चलो ठीक है। अब मुझे बताओ ज़रा ध्यान से, गुडविल इसको कितनी लेके आनी है? ये तो आपको पता है, वन सिक्स का टू फोर्टी, वन सिक्स का टू फोर्टी कितना आ गया? फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। और कैपिटल भी लेकर आना है, अच्छा ठीक है। अब जब रामू को कहा गया कि भाई साहब सुनिए, फोर्टी थाउजेंड गुडविल लेकर आनी है, कैपिटल लेकर आना है, लाइए। उसने कहा सुनिए यार, मेरे पास कैश वैश नहीं है, मेरे पास जितना कैश था मैंने सारा उड़ा दिया घर के फर्नीचर पे, मशीनरी पे, डेटर वेटर सब पे। तो इसने कहा क्यों ना फर्नीचर आप यूज़ कर लो अपने बिजनेस में। तो ये क्या लेकर आया? ये एसेट्स लेकर आया। एसेट्स मतलब अदर देन कैश वाले एसेट्स। इसने कहा सुनो ना, मेरे पास फर्नीचर है, मेरे घर में बिल्कुल नया फर्नीचर पड़ा है, आप अपने बिजनेस में यूज़ कर लो। कितने का फर्नीचर है? एट्टी थाउजेंड का। अच्छा चलो ठीक है, हमने कहा चलो ठीक है कोई बात नहीं। इसके पास एक मशीन पड़ी है जो हमारे बिजनेस में यूज़ हो सकती है। मान लो कोई जेरोक्स मशीन है, फोटोकॉपी मशीन है, लैपटॉप वगैरह कुछ भी मान लेते हैं। मशीनरी ले आया, कितने की? ये ले आया वन लाख रुपीज़ की मशीनरी। अच्छा चलो ठीक है। फिर इसके कुछ डेटर्स हैं, पहले कोई बिजनेस करता होगा या किसी से भी इसने पैसे लेने हैं, तो इसके खुद के कुछ डेटर्स हैं। अच्छा ठीक है, कितने के? मान लेते हैं ट्वेंटी थाउजेंड के। तो उसने कहा ऐसा करो ये सब ले लो। तो ये सब किस में यूज़ होने वाला है? पार्टनरशिप फर्म में। पार्टनरशिप फर्म कहेगी कोई बात नहीं, कैश नहीं तो यही सही, ठीक है। तो फर्नीचर आ गया, मशीनरी आ गई, डेटर आ गई। तो ये टोटल एसेट्स कितने के लेकर आया दोस्तों? Eighty, one eighty, two lakh, two lakh के एसेट्स लेकर आया। कितने के? टू लाख के। अब मुझे बताओ टू लाख के एसेट्स लेकर आया। अब क्वेश्चन अगर आपको ये ना बताए कि टू लाख के एसेट्स में गुडविल कितने की है, कैपिटल कितने का है, तो आप निकाल सकते हो क्या? हाँ, आपको पता है कि भाई इस टू लाख के एसेट्स में फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का तो इसका गुडविल का शेयर है, तो बाकी जितना बच गया वन सिक्सटी वो कितना हो जाएगा कैपिटल।
देखो देखो दोबारा देखो, घबराओ मत, देखो देखो ध्यान से देखो, मैंने क्या बोला कि भाई गुडविल ब्रॉट इन काइंड का मतलब होता है कि वो गुडविल लेकर आ रहा है, आ तो रहा है लेकिन कैश में नहीं, बैंक में नहीं, किसमें, अदर देन कैश में, बाकी जो एसेट्स होते हैं, ठीक है, उसमें लेकर आया। आपको पता है कि उसको गुडविल कितने की लेके आनी है, फोर्टी थाउजेंड की, और उसको कुछ कैपिटल लेकर आना है। उसके पास घर में जो पड़ा था वो सब ले आया, फर्नीचर, मशीनरी, डेटा सब ले आया, टोटल टू लाख रुपीज़ की। तो टू लाख रुपीज़ के वो एसेट्स लेकर आया। Assets is equivalent to cash. भाई अगर आपके पास कैश होता तब भी आप ये एसेट्स खरीदते ही, तो टू लाख रुपीज़ आप कैश मान सकते हो। फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ क्या है, गुडविल का शेयर, बाकी जो बच गया वो कैपिटल। तो इस केस में एंट्री क्या होगी ज़रा वो ध्यान से समझते हैं। देखो देखो देखो, अब ये सब पार्टनरशिप फर्म के पास आ रहा है, यस नो, सब पार्टनरशिप फर्म के पास आ रहा है। पार्टनरशिप फर्म को क्या करनी है, एंट्री करनी है। फर्नीचर एसेट है, पार्टनरशिप फर्म के पास आया, एसेट्स इंक्रीज डेबिट होते हैं, फर्नीचर डेबिट। बस आपको कैश की जगह इन एसेट्स को डेबिट करना है, इतनी सी बात है। फर्नीचर डेबिट कोई दिक्कत नहीं है, मशीनरी डेबिट बिल्कुल सही बात है, और डेटर्स डेबिट। तो ये क्या हो गए आपके एसेट्स जो पार्टनरशिप फर्म के पास आए हैं, ठीक है ठीक है ठीक है। कितने कितने के, eighty, right, all right all right, one lakh, okay, then twenty thousand. अब ये टोटल है टू लाख के। अब ये टू लाख रुपीज़ के जो एसेट्स लेकर आए इसमें गुडविल का शेयर भी है। वो कह रहा है भाई मुझे फोर्टी थाउजेंड की गुडविल देनी है, इसी में से ले लो। वन सिक्सटी का मेरा कैपिटल हो गया, चलो ठीक है। तो हमने क्या लिखा यहाँ पे, टू प्रीमियम फॉर गुडविल। लेकर तो आया है ना भाई, खाली हाथ तो नहीं आया। प्रीमियम फॉर गुडविल कितनी, फोर्टी थाउजेंड। गुडविल का प्रीमियम उसने पे करा है, ठीक है। टू उसका कैपिटल किसका, रामूज कैपिटल, रामूज कैपिटल कितना आपका वन सिक्सटी। बस इसके बाद तो क्वेश्चन सेम है, एग्जैक्टली सेम जो हमने किया था। क्या सेम है कि भाई अब ये प्रीमियम फॉर गुडविल जो था फोर्टी थाउजेंड का, ये पार्टनरशिप फर्म क्या करेगी, आगे सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स में बांटा जाएगा। तो जो सेकंड एंट्री आपने सीखी है वही एग्जैक्ट वही एंट्री होगी, बस फ़र्क क्या था यहाँ पे, कैश की जगह आपके क्या आए हैं एसेट्स, बाकी कुछ चेंज नहीं है, एक भी चेंज चेंज नहीं है, ठीक है। सिंपली आप क्या लिखोगे, premium for goodwill, premium for goodwill account debit, account debit कितने से, फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ से, फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ से। अच्छा ठीक है, और ये किसको मिलेगा, आपके पिंकू को और मिमी को, पिंकू और मिमी उनकी सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। बात समझ में आ रही है? तो कुछ भी ज़्यादा चेंज नहीं है, बस चेंज क्या हुआ, चेंज आपका हो गया कैश की जगह एसेट्स। बात समझ में आ गई? फटाफट से एक आपके बुक का क्वेश्चन देख लेते हैं ताकि आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस आए कि हाँ भाई समझ में आ गया। देखो फटाफट से। ओके देखो भाई आपके बुक का क्वेश्चन आप देख लो एक बार, ठीक है। X and Y they are partners in a firm sharing profits in the ratio of three is to two. On 1st April 2019, they admitted Z as a partner for 1/4 share in the profits. Okay, now Z contributed assets.
क्या लेकर आया? Assets towards his capital and for his share of goodwill. तो क्या बोला कि जो भी वो एसेट्स लेकर आया कैपिटल के लिए भी और गुडविल के लिए भी, दोनों को मिला के जितना भी उसको अमाउंट पे करना था सबके लिए एसेट लेकर आया। कैश वैश नहीं है मेरे पास, बाकी सब पकड़ लो। अच्छा क्या लेकर आया देखो, आपके लिए वो स्टॉक लेकर आया, ठीक है। मान लो जिस भी चीज़ का बिजनेस कर रहे थे वही स्टॉक उसके पास था, ठीक है, हमने यूज़ कर लिया। मान लो आपका बिजनेस कौन सा, सी सी डब्ल्यू, उसके घर में कोई चीनी पड़ी थी, चाय पत्ती पड़ी थी, जो भी पड़ी थी ले आया, चलो ठीक है। डेटर्स एटी थाउजेंड के, ओके। लैंड वन लाख की, very nice. Plant and machinery forty thousand की, ये सारे एसेट्स लेकर आया। Now on the date of admission of Z the goodwill of the firm was valued at six lakh rupees. अब बेसिकली इस क्वेश्चंस में है क्या, ऐसे क्वेश्चंस में आपको ना कैपिटल का शेयर नहीं देंगे कि वो कैपिटल कितना लेकर आ रहा है, ठीक है। तो आपको क्या निकालना होगा, देखो वर्किंग नोट में हम निकाल लेते हैं। क्या निकालेंगे कि उसका गुडविल का शेयर क्या है। मैंने यहाँ पे लिखा जीज शेयर ऑफ गुडविल। मुझे बताओ उसको गुडविल का शेयर लेकर आना कितना था? गुडविल का शेयर है सिक्स लाख रुपीस। कितना है आपका? सिक्स लाख रुपीस। अच्छा ठीक है, उसका शेयर कितना है? प्रॉफिट शेयर वन अपॉन फोर। तो बेसिकली one lakh fifty thousand rupees उसको गुडविल के लेकर आने हैं। अब इसके वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से जितने भी ज़्यादा होंगे वो उसके कैपिटल है, समझ रहे हो बात को? तो देखो जर्नल एंट्री देते हैं फटाफट से, हम क्या करेंगे, जर्नल एंट्री। देखो जर्नल एंट्री में सबसे पहली एंट्री अब क्या करोगे भाई, पार्टनरशिप फर्म के पास तो एसेट आ गए, एसेट डेबिट हो जाते हैं, तो एसेट्स को डेबिट करेंगे। स्टॉक आया तो स्टॉक डेबिट, आपने स्टॉक को डेबिट किया, स्टॉक अकाउंट आपने डेबिट किया, कितने से? सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ से, वेरी नाइस। डेटर्स को डेबिट किया, डेटर्स को आपने डेबिट किया, डेटर्स अकाउंट डेबिट, कितने से? एटी थाउजेंड रुपीज़ से, वेरी नाइस। उसके बाद लैंड है वन लाख की, लैंड अकाउंट डेबिट, करेक्ट है, land account debit one lakh rupees, very good. इसके बाद एक चीज़ और लाया ना वो प्लांट एंड मशीनरी फोर्टी थाउजेंड, सब कुछ घर खाली कर दिया इसने अपना, plant and machinery account debit forty thousand, ठीक है। पैसे इसके पास नहीं थे, ये सब चीज़ें ये ले आया। अब टोटल देखोगे आप कि टोटल एसेट्स वो क्या लाया कितने, sixty eighty one forty, one lakh two forty two eighty, two lakh eighty thousand लेकर आया दोस्तों वो total asset. Yes no, two lakh eighty लेकर आया, राइट। अब इसमें आपको पता है कि प्रीमियम फॉर गुडविल जो है, प्रीमियम फॉर गुडविल कितना है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। मुझे बताओ टोटल एसेट्स हैं आपके टू लाख एटी, जिसमें से वन फिफ्टी गुडविल का शेयर है, बाकी जो बच गया, क्या बच गया, कैपिटल। वो कैपिटल आपका कितना आ गया, जीज कैपिटल आपका आ गया वन लाख थर्टी थाउजेंड। कितना आ गया, वन लाख थर्टी थाउजेंड। बोलो हाँ या ना, बात समझ में आ गई। इसके बाद तो हलवा बहुत आसान है भाई, इसके बाद तो बस आपको क्या करना है, आपको गुडविल को बांटना है। अच्छा एक चीज़ ध्यान रखो, अब जैसे इस क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा कि गुडविल रिटेन्ड है, गुडविल विड्रॉ है, कुछ नहीं लिखा, आप हमेशा क्या मानोगे, गुडविल रिटेन्ड है।
जब तक जब तक ये बोलेंगे नहीं कि भाई गुडविल विड्रॉ हुई है, आप क्या मानोगे, रिटेन्ड है। तो बस एक एंट्री आपको और करनी है। क्या एंट्री करनी है, आपको प्रीमियम बांटना है। तो प्रीमियम फॉर गुडविल डेबिट करोगे, प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट आपने डेबिट किया, कितने से डेबिट किया, आपने डेबिट किया वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से, है ना। किसमें बांटोगे, जो भी पार्टनर सेक्रीफाइस कर रहे हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, एक बात बताओ, क्वेश्चन को देख के ज़रा मुझे बताओ, एक्स एंड वाई का शेयर थ्री इज टू टू है, जी का शेयर वन फोर्थ, कुछ और गिवन है क्या? कुछ भी गिवन नहीं है, ना तो न्यू पी एस आर, ना ही ये बताया गया कि जी ने किससे कितना लिया, सेक्रीफाइसिंग शेयर, कुछ नहीं है। तो मुझे ज़रा बताना कि सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या आएगी, कैलकुलेट करना है? नहीं, आपको पता है कि कुछ भी गिवन नहीं होता तो ओल्ड रेशियो ही क्या होती है आपकी सेक्रीफाइसिंग रेशियो। तो हमने यहाँ पे लिखा to X capital account, X capital account और हमारा to Y is capital account, to Y is capital account. Three is to two में आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है दोस्तों, तो कितना आ जाएगा ये नाइन्टी और सिक्सटी, नाइन्टी और सिक्सटी, बस क्वेश्चन खत्म। चलिए तो बहुत आसान है, मुश्किल तो कुछ है ही नहीं, हाँ या ना। गुडविल का ये भी हो गया, तो गुडविल ब्रॉट इन काइंड का क्वेश्चन हो गया या नहीं हो गया? बिल्कुल हो गया। सबसे पहले हमने क्या किया, एक वैसा क्वेश्चन किया जिसमें पहले के तीन केसेस कवर थे, वो भी बहुत मज़ेदार क्वेश्चन था। गुडविल ब्रॉट इन काइंड का हमने कॉन्सेप्ट समझा, उसके बाद एक क्वेश्चन किया। बस गुडविल का इसके बाद दोस्तों एक केस बचा है कि जब पार्टनर, जो नया पार्टनर है, वो गुडविल कैश में लेकर ही नहीं आता, वो कहता है मेरे पास पैसे नहीं है भाई। वो क्या बोल रहा है कि भाई या तो मुझे पार्टनर रख लो, ठीक है, अगर आपको लगता है कि मैं काम का बंदा हूँ तो रख लो, लेकिन मेरे पास गुडविल देने के पैसे अभी नहीं हैं। उस केस में क्या होगा, वो बहुत ही ज़बरदस्त केस है, उसमें टाइम लगेगा, तो ऐसा करेंगे उसको करते हैं एक सेपरेट वीडियो में, नहीं तो ये वीडियो बेकार में बहुत लेंथी बन जाएगी, राइट। तो इस वीडियो में काफ़ी शॉर्ट वीडियो हो गई, लेकिन अच्छी वीडियो है। स्टार्टिंग में रिवीजन हो गई जो लास्ट क्लास में किया था, और इन काइंड वाला कॉन्सेप्ट भी हो गया, तो फटाफट से कॉन्सेप्ट कंप्लीट हो गया ना। नेक्स्ट क्लास में गुडविल का पूरा कॉन्सेप्ट कंप्लीट कर लेंगे, कुछ और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कर लेंगे, सारे मिसलेनियस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेंगे, तो गुडविल का कॉन्सेप्ट भी आपका नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट हो जाएगा। ये सुनो, मैंने आपको कहा है टेंशन मत लो, किसी एक आधे दिन अगर वीडियो नहीं आती है तो टेंशन मत लो भाई, आपका सिलेबस पूरे टाइम पे कंप्लीट होगा, ठीक है। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।